नमस्कार दोस्तों वेलकम टू भाट पारानी दोस्तो बटनी को भाट पारानी मजहुली राई सलेमपूर्थे जोडने वाली 85 गराम के निकट छोटी गंडक नदी पर जो पुल निर्माण हो रहा था वो हाल के समय में पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है तो दोस्तों बने रहे वीडियो के अंतक अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर लें तथा बेल आइकन वाली घंटी को भी प्रेस कर दें दोस्तों हमने इस पुल परियोजिना का सिलसी लेवाय धंग से सुरू से अंत तक या फिर कहें आरंभ से अंत तक निर्माण की ताजा तश्वीर आपके समक्च पांच वीडियो के मार्धियों से देते आए हैं दोस्तों अगर आप हमारे पिछले चार वीडियो जो इसी पुल निर्माण पे अधारी थे उन्हें आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा 130 मीटर लंबे इस पुल के बन जाने से लोगों को जो पहले 10-15 किलोमीटर घूम कर आना जाना पड़ता था या फिर नाओ के माधियम से जान जोखिम में डाल कर एक तरफ से दूसरे तरफ जाना पड़ता था इस पुल के बन जाने से लोगों को बड़ी निजात मिली है साथी पुल के बन जाने से हाल फिलाल में छेतर के लोगों के लिए या टूरिक्स डेस्टिनेशन यानि प्रेटा कस्तल के केंदर के रूप में भी अस्थाबित हुआ है आए दिन छेतरवासी यहां सेलफी लेने टालने तथा प्राकितिक संदरे के दर्शन करने आते रहते हैं दोस्तो आपको ये परियोचना कैसी लगी हमारे कुमेंट बॉक्स में अपनी पर्तकिरिया जरूर दें चलिए दोस्तो अभी के लिए बस इतना है अगले जानकारी अगले वीडियो में किसी और पर यो इतना तता जानकारी को जानना हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं आपका हर कमेंट हमें मत फूने चलिए दोस्तों तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें जाहिन बंदे मातम भात माता की जाए हर हर मादेव